नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। तो आज के वीडियो में बात करेंगे हिमाचल में 24 अप्रैल की पांच बड़ी खबरें, जिसमें आप देखेंगे कि बिजली बिल पर कितने रुपए की यहां से छूट दी जाने वाली है सरकार की तरफ से, और बाहर जो फंसे विद्यार्थी हैं उनके लिए नौ बसें भेजेगी हिमाचल सरकार। तो पूरी न्यूज़ आप वीडियो में आगे देखेंगे, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। इन सभी बड़ी खबरों को देखने के लिए दो सौ उनसठ जो उनहत्तर सैंपल है उसकी रिपोर्ट यहाँ से क्या आई है वो भी आपको देखना काफ़ी ज़रूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को करते हैं अब शुरू। और वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को कर दे लाइक अभी से और कमेंट में जय हिंद जरूर लिखें। और साथ में अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को नीचे दिए गए Subscribe बटन को क्लिक करके Subscribe जरूर करें, ताकि आगे जितनी भी वीडियोस की नोटिफिकेशन आए वो सभी आपको मिल सके। हिमाचल की Breaking News, बड़े अपडेट, सरकार की घोषणा, जो भी आगे खबर कोई भी आएगी तो उसकी सभी वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, एक एक करके आप देखते हैं सभी बड़ी खबरें यहाँ से। तो देखिए, हिमाचल के इतिहास में पहली बार टूरिज्म सीजन हुआ शून्य, करोड़ों की लगी चपत। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ से कोरोना वायरस की वजह से हिमाचल को काफ़ी बड़ा नुकसान यहाँ से टूरिज्म की तरफ से भी झेलना पड़ा है, जिसमें जो इस बार का टूरिज्म शून्य वो जो है वो शून्य के बराबर है, क्योंकि प्रदेश में करीब छः हज़ार होटल, होम स्टे और रेस्टोरेंट एक महीने से बंद है, जिससे पर्यटन कारोबार में करोड़ों की चपत लगी है। और आप सभी को पता है कि हिमाचल को लगातार यहाँ से काफ़ी राजस्व घाटा भी हो रहा है कोरोना वायरस की वजह से। तो इसी साथ इसी के साथ जो है हिमाचल में ये पहली बार हुआ है कि टूरिज़्म में भी हिमाचल को इतना बड़ा नुकसान झेलना पड़ा। तो आगे है, हिमाचल में तीन मेडिकल कॉलेज में शुरू होंगे कोरोना टेस्ट और जिलों की सीमाओं से बैरियर हटाने की तैयारी। तो क्या है यहाँ से पूरी न्यूज़ देखिए। अतिरिक्त मुख्य सचिव स्वास्थ्य आर डी धीमान ने बताया कि हिमाचल में अभी दो मेडिकल कॉलेज आईजीएमजी शिमला और टांडा के अलावा सीआरआई जो कसौली में कोरोना टेस्ट की सुविधा है, जल्द ही चंबा, हमीरपुर, नाहन के जो मेडिकल कॉलेज है यहाँ पर भी ये सुविधा शुरू हो जाएगी। और साथ में उन्होंने कहा कि अगर संक्रमण का कोई नया मामला नहीं आता है तो 27 अप्रैल के बाद जो है प्रदेश में कुछ लोगों को कुछ जगह राहत मिल सकती है, तो और कुछ ज़िलों से बैरियर भी हटाए जा सकते हैं। तो ये काफ़ी राहत की बात है आप सभी के लिए। तो आगे है, लॉकडाउन प्री प्राइमरी स्कूलों के सैंतालीस हज़ार विद्यार्थियों को भी व्हाट्सएप से होगी पढ़ाई। तो एलकेजी के जो छात्र हैं और जो प्राइमरी के छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, उनको यहाँ से पढ़ाने के लिए जो है व्हाट्सएप से जो है इनकी पढ़ाई करवाई जाएगी। तो सरकार ने यहाँ से फैसला लिया। बिजली बिल ऑनलाइन जमा करवाने पर मिलेगी इतने रुपए की छूट। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ से अब सरकार जो है बिजली बिल अगर आप ऑनलाइन जमा करवाते हैं तो दस रुपये की छूट यहाँ से मिलेगी। लॉकडाउन के दौरान घरेलू उपभोक्ताओं के में ऑनलाइन तकनीक को बढ़ावा देने के लिए बोर्ड ने यह फैसला लिया है। तो आप जो है बिल जमा करवा सकते हैं W W W dot H P S.
I B dot in पर। तो अगर आप यहाँ से करवाते हैं तो कोरोना वायरस के बचाव के लिए वर्तमान में सभी कैश काउंटर जो है बंद किए हैं। तो सरकार ने इसलिए किया है ताकि लोग जो है ऑनलाइन बिल जमा करवाएं और उन्हें छूट भी यहाँ से दी जाए। तो कृषि विश्वविद्यालय ने इकतीस सौ से बढ़ाकर चार हज़ार रुपये कर दी फीस। तो छात्र संगठन ने इसका विरोध भी कर दिया है साथ में। तो यहाँ से कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में ये जो है फीस जो है अब इकतीस सौ से बढ़ाकर चार हज़ार रुपये कर दी है। तो सरकार जो अभी इस जो छात्र संगठन है इसने लगातार इसका विरोध करना शुरू कर दिया है। तो आगे देखिए, दो दिन मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान, छब्बीस सत्ताईस को ओलावृष्टि का येलो अलर्ट। तो जी हाँ फ्रेंड्स, फिर से एक बार आपको सभी को बता दें कि मौसम विभाग ने यह चेतावनी दी है कि शुक्रवार और शनिवार को मौसम साफ रहेगा और 26 अप्रैल और 27 अप्रैल को प्रदेश के कई क्षेत्र में ओलावृष्टि और बारिश का येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। 26 से 29 तक जो है पूरे देश में मौसम खराब रहने की संभावना यहाँ से बताई गई है। तो इस प्रकार से यहाँ से मौसम विभाग ने फिर से अलर्ट जारी कर दिया है। और कोटा में फंसे डेढ़ सौ विद्यार्थियों को लाने के लिए हिमाचल सरकार भेजेगी नौ बसें। तो देखिए यहाँ से सरकार ने फैसला किया है कि लॉकडाउन में चलते राजस्थान के कोटा में फंसे डेढ़ सौ छात्र छात्राओं को लाने के लिए हिमाचल सरकार ने एचआरटीसी की नौ बसें भेजेगी। इनमें से प्रदेश द्वार परमाणु में चौदह दिन क्वारंटाइन में रखा जाएगा। तो देखिए काफ़ी समय पहले जो है कुछ आपको कल जो वीडियो बताई थी उसमें बताया था कि हिमाचल के मुख्यमंत्री ने जो है लोकसभा अध्यक्ष जो है ओम बिरला से इसकी रिक्वेस्ट की थी, तो इसी आग्रह पर उन्हें यह सहायता प्रदान की गई है। तो अब जो ये छात्र हैं इन्हें लाने के लिए यहाँ से नौ बसों का प्रावधान जो है सरकार द्वारा किया जा रहा है। तो आगे देखिए यहाँ से कोरोना वायरस हिमाचल के दो सौ उनहत्तर सैंपलों की रिपोर्ट यहाँ से नेगेटिव आई है। तो बीते दिन गुरुवार को यहाँ से कोविड नाइन्टीन के तीन सौ छह लोगों की जांच की गई, जिसमें से उन दो सौ उनहत्तर की रिपोर्ट नेगेटिव आई है और सैंतीस लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। तो वहीं सिरमौर जिले के तारूवाला केंद्र में चार अप्रैल से क्वारंटीन चौंतीस में से एक जमाती की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है, तो जिसे बद्दी में दोबारा अस्पताल के लिए भेज दिया गया है। तो जमाती जो है वो नालागढ़ का रहने वाला है, जिसकी रिपोर्ट यहाँ से पॉजिटिव आई है। तो हिमाचल को सड़कों के लिए विश्व बैंक ने मंजूर किए पाँच सौ पिचासी करोड़। तो जी हाँ फ्रेंड्स, अगर बात करें यहाँ से विश्व बैंक ने तो हिमाचल की सड़कों के लिए यहाँ से पाँच सौ पाँच सौ पिचासी करोड़ की स्वीकृति यहाँ से प्रदान की है। प्रथम चरण में पैंतालीस किलोमीटर लंबे बरोटीवाला बद्दी साई रामशहर और उसके बाद चौदह दशमलव पाँच किलोमीटर ददोल लदरौर सड़क और अट्ठाईस किलोमीटर लंबी मंडी रिवालसर कलखर और तीन दशमलव पाँच लंबी मीटर जो रघुनाथा मंडी हरपुर जो सड़क का कार्यक्रम इससे आरंभ किया जाएगा। तो आगे देखिए, हिमाचल के सामान्य जिलों में कृषि बागवानी करने के लिए पास जानी हो पास जारी होने पर जा सकेंगे लोग। तो क्या है पूरी न्यूज़ यहाँ से, तो देखिए हिमाचल में जो है सामान्य जिलों में कृषि और बागवानी का काम करने के लिए पास जारी होने पर लोग आवाजाही कर सकेंगे। तो पास कहाँ से आप इसके लिए बना सकते हैं, तो देखिए यहाँ।
तो हिमाचल प्रदेश के छः जिलों को यहाँ से सामान्य घोषित किया गया है, जहाँ पे कोरोना वायरस का कोई भी केस नहीं है। तो इन जिलों में खेती कार्य करने के लिए जाना हो तो जिला उपायुक्त को पास देने के लिए आवेदन करना होगा। जिले के भीतर पास एसडीएम देंगे और काम निपटने पर वापस जाने के लिए संबंधित जिला उपायुक्त और एसडीएम के पास आवेदन करना होगा। उन्होंने बताया कि कृषि, बागवानी, मृत्यु और शादी के लिए यही पास दिए जाएंगे, इसका दुरुपयोग ना किया जाए। उन्होंने बताया कि अब प्रदेश में मोबाइल फ़ोन रिचार्ज भी खुली रह सकती हैं। तो इस प्रकार से यहाँ से अब पास जो है वो देखिए कंडीशन क्या है कि जो ज़िले यहाँ से कोरोना वायरस मुक्त हैं उनके लिए ही ये पास बनेगा और किसी ज़िले के लिए नहीं बनेगा। और साथ में कंडीशन क्या रहेगी, सिर्फ खेती कार्य के लिए ही ये बनेंगे। और अगर बात करेंगे तो और ऐसे घूमने के लिए पास नहीं होंगे और इसका आवेदन भी आपको उपायुक्त और एसडीएम के पास करना होगा। तो हिमाचल प्रदेश कोरोना से लड़ने वाले सभी फ्रंटलाइन कर्मियों को 50 लाख का अनुग्रह अनुदान, तो सरकार ने बड़ा फैसला लिया है, कोरोना के जो कर्मवीर हैं उनके लिए 50 लाख का अनुग्रह अनुदान यहाँ से किया जाएगा। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आज की आपने 24 अप्रैल की पांच बड़ी खबरें देखी, जिसमें आपने काफ़ी महत्वपूर्ण खबरें देखी। आई होप आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe जरूर करें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और बड़े अपडेट के साथ।